आप सुन रहे हैं सहकार रेडियो पर विचार यात्रा महापुरुषों के उधरण, कविताओं और लगु कथाओं के माध्यम से प्रगती शेल्ड विचारों की श्रेंखला नमसकार दोस्तों, विचारों की यात्रा में आज हैं आप अपने रेडियो दोस्त निहारिका के साथ जिसमें आज हम आथले लेकर के आए हैं कवित्री, कात्यानी के कविता, जीवन की बारी में कुछ बाते कात्यानी की एक कविता जीवन की तमाम अनिश्रितिताओं के बीच जीवन को खूजने की कोशिश है कविता इस दिशा में भी इशारा करती है कि स्थिर हो जाना जीवन नहीं है और जो लोग स्थिर होकर जीवन को पाने या खोजने की कोशिश करते हैं, वो जीवन से पीछे छुड़ जाते हैं, जीवन तो गती है और स्थिरता मृत्युँद। थोड़ा सा प्यार मिला, थोड़ी नफरत, थोड़ी उत्तेजना, थोड़ी तनाव और थोड़ी चुनावतियां, थोड़ी लंभी छोटी छोटी दुखों के, सुखों के। नहीं मिला, नहीं मिला कहीं भी आराम का विरा, नहीं पूरी तुष्टी, इसलिए जीवन रहा, बैता हुआ काल की प्रवाह में, दिक के दिस्तार में, पाती रही, खुती रही, बार-बार उसको मैं जीवन था वो। दोस्तों, अभी आप सुन रहे थे कवित्क्री, कात्यानी के कविता, जीवन के बारी में कुछ बातें। सहकार रेडियों पर विचारों की यात्रा का आज कही सफर यहीं तक। कल फिर मिलेंगी एक नए विचार के साथ। तब तक के लिए हमें दीजे इजासत। नमस्कार। आप सुन रहे थे सहकार रेडियों पर विचार यात्रा क्यूंकि दुनिया को बदलने की शुरुआत विचारों से होती है। आप सुन रहे थे साथ।